Welcome friends, आपके अपने चैनल the pragmatic classes में आपका स्वागत है। बिहार STET अभ्यर्थी इस खबर से बढ़ी सरकार की मुश्किल पर अभ्यर्थियों के लिए हैं खुशखबरी। तो जाने पूरा वीडियो देखें और क्या है ये बड़ी खबर। तो चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो को। साइन व कॉस थीटा के फेर में माथापच्ची कर रहे हैं गुरुजी। जी हाँ, नए हाई स्कूलों में मध्य विद्यालय के शिक्षकों की लगनी है ड्यूटी। जी हाँ, शिक्षकों का दर्द, जब सिलेबस नहीं जानते हैं तो पढ़ाएंगे कैसे बच्चों को। जी हाँ, विस्तार से जानिए इस न्यूज़ को। मुजफ्फरपुर में खुलने वाले 126 नए हाई स्कूलों में लगने वाली मध्य विद्यालय के शिक्षकों की ड्यूटी उनके लिए सिरदर्द बन गई है। उनका कहना है कि जब उन्होंने हाई स्कूल का सिलेबस कभी देखा ही नहीं है तो वे जाकर वहां बच्चों को कैसे पढ़ाएंगे। आठवीं व दसवीं की पढ़ाई में आसमान ज़मीन का अंतर है। जी हाँ, नए खुलने वाले उत्क्रमित हाई स्कूलों में मध्य विद्यालय के शिक्षकों को ही नौवीं और दसवीं के छात्रों को पढ़ाना है। स्नातक ग्रेड के शिक्षकों को हाई स्कूल में तैनात किया जाएगा। कुछ शिक्षकों ने बताया कि जब ओखली में सिर देना ही है तो उसकी तैयारी पहले से ही कर लेनी चाहिए, इसलिए हम लोग लॉकडाउन की छुट्टी में नौवीं के सिलेबस की तैयारी कर रहे हैं। मध्य विद्यालय में गणित पढ़ाने वाले शिक्षक ने बताया कि नौवीं कक्षा में साइन व कॉस थीटा भी छात्रों को पढ़ना है, इसलिए किताब पलटकर उसकी तैयारी कर रहे हैं ताकि क्लास लेने में कोई दिक्कत नहीं हो। जून से शुरू हो सकता है शिक्षकों का प्रतिनियोजन। जी हाँ, नए हाई स्कूलों में शिक्षकों का प्रतिनियोजन जून महीने से शुरू हो सकता है। अभी 89 स्कूलों में निर्माण का काम चल रहा है। डीईओ डॉक्टर विमल कुमार ठाकुर ने बताया कि कक्षाओं के शुरू होने से कुछ दिन पहले शिक्षकों का प्रतिनियोजन हाई स्कूल में किया जाएगा। अब देखिए, ये महत्वपूर्ण बात है कि शिक्षक संघ ने क्या दिया है जवाब और शिक्षक संघ ने जताया है विरोध। तो आठवीं के शिक्षकों को हाई स्कूल में लगाने पर शिक्षक संघ ने भी ऐतराज जताया है। परिवर्तनकारी प्रारंभिक शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष वंशीधर ब्रजवासी ने बताया है कि पहली से आठवीं तक के शिक्षक आरटीआई के प्रति जिम्मेदार होते हैं।
ना कि हाई स्कूल के प्रति। हाई स्कूल के प्रति जवाबदेही आर एम एस ए की होती है। राज्य सरकार को विषयवार शिक्षकों की नियुक्ति करनी चाहिए। अगर शिक्षक संघ ऐसा विरोध कर रहे हैं तो अवश्य ही यह इस सरकार के लिए मुश्किल बढ़ा देगी। जी हाँ, और एक पॉजिटिव बात यह भी निकलती है इस न्यूज़ से कि STET के अभ्यर्थियों को मिल सकता है यथाशीघ्र मौका। जी हाँ, तो जल्द ही 15 मई तक बिहार सरकार अब अवश्य ही STET का रिजल्ट जारी करेगी और ऑनलाइन प्रक्रिया के माध्यम से आप सभी STET अभ्यर्थियों को नियुक्ति करवाएगी। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने सभी दोस्तों को शेयर करें और कमेंट करें अपना STET Score. जी हाँ, पॉजिटिव रहें और अपने साथियों को भी पॉजिटिव बनाए रखें। आपकी जीत पक्की है। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।